थाल पूजा का लेकर चले आइए, मंदिरों की बनावट सा घर है मेरा, आरती बन के गूंजो दिशाओं में तुम,
हाँ। वाह। हाँ।
आरती बन के गूंजो दिशाओं में तुम, और पावन सा कर दो शहर ये मेरा, थाल पूजा का चले आइए।
दिशाओं। हाँ हाँ हाँ
बंद पड़ता। दिल की धड़कन के स्वर जब तुम्हारे हुए, बांसुरी को चुराने से क्या फायदा।
हाँ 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 हाँ।
दिल की धड़कन के स्वर जब तुम्हारे हुए, बांसुरी को चुराने से क्या फायदा।
क्या फायदा।
बिन बुलाए ही हम पास बैठे यहाँ, फिर ये पायल बजाने से क्या फायदा।
हाँ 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 वाह वाह वाह। फिर ये पायल बजाने से क्या फायदा।
बिन बुलाए ही हम पास बैठे यहाँ, फिर ये पायल बजाने से क्या फायदा। दिल की धड़कन के स्वर जब तुम्हारे हुए, बांसुरी को चुराने से क्या फायदा। बिन बुलाए ही हम पास बैठे यहाँ, फिर ये पायल बजाने से क्या फायदा। डगमगाते डगों से न नापो डगर,
हाँ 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 वाह वाह।
डगमगाते डगों से न नापो डगर, देखिए बहुत नाजुक जिगर है मेरा, थाल पूजा का लेकर चले आइए।
हाँ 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 क्या जिगर है सर, वाह वाह। हाँ हाँ हाँ
मंदिरों की बनावट सा घर है मेरा, आरती बन के गूंजो दिशाओं में तुम।
वाह।
अगले बंद में एक प्रतीक का प्रयोग किया है। मैं ये तो नहीं कह रहा कि हिंदी साहित्य में ऐसा कोई प्रयोग नहीं हुआ, लेकिन जब डॉक्टर कुंवर बेचैन जी ने कहा कि काम ठीक ठीक हो गया है तो आपको आपके सामने रखने की हिम्मत करता हूं। झील सा मेरा मन एक हलचल भरी, नाव जीवन की इसमें बहा दीजिए।
हाँ नाव जीवन की इसमें बहा दीजिए।
अब इशारा करता हूं और दाद भी मांगता हूं आपसे। झील सा मेरा मन एक हलचल भरी, नाव जीवन की इसमें बहा दीजिए। घर के गमलों में जो नाग फनियां लगी, फेंकिए रात रानी लगा लीजिए।
ओए है है रात रानी क्या महकी है, वाह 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 सर, वाह वाह वाह, क्या कहने रात रानी के, वाह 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 सर,
आप लाजवाब सुन रहे हैं सर, सच में। बहुत आया हूं इंदौर में, लेकिन गीत को जिस तरह से आप पी रहे हैं ना, ऐसा कभी नहीं सुना गया।
वाह।
घर के गमलों में जो नाग फनियां लगी, फेंकिए रात रानी सजा लीजिए।
वाह।
इस पंक्ति पे मुझे दाद नहीं मिलती, अगर आप दाद देंगे तो मैं समझूंगा मैं सही जगह आया हूं। कि जुगनुओं अब दिखा दो मुझे रास्ता,
हाँ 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 जुगनू अब दिखा दो,
जुगनुओं अब दिखा दो मुझे रास्ता, रात काली है लंबा सफर है मेरा, थाल पूजा का लेकर चले आइए।
ओ हो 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 वाह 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 वाह, क्या कहने हैं, क्या कहने सर, वाह वाह वाह
मंदिरों की बनावट सा घर है मेरा, आरती बन के गूंजो दिशाओं में तुम। गीत की अंतिम पंक्तियां। जब कभी हम अपने महबूब से खुल के बात नहीं कर पाते तो संकेतों की भाषा का प्रयोग करना पड़ता है। जहां लब खामोश होते हैं वहां इशारे काम करते हैं। एक माइन्यूट ऑब्जर्वेशन आपके इस आंगन में रखता हूं, निवेदन करता हूं, सुनिएगा।
जी।
जो भी कहना है कहे दीजिए बेहिचक, उंगलियों से नयूं उंगलियां मोड़िए।
हाँ। ओहो हाँ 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 अरे वाह वाह वाह
आहा, मैं जहां, मैं जहां पहुंचाना चाह रहा था आप पहुंच गए। जो भी कहना है कह दीजिए बेहिचक, उंगलियों से नयूं उंगलियां मोड़िए। तुम हो कोमल सुकोमल तुम्हारा हृदय, पत्थरों को नयूं कांच से तोड़िए।
हाँ। ओए होए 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 होए
जो भी कहना है कहे दीजिए बेहिचक, उंगलियों से नयूं उंगलियां मोड़िए।
हाँ। ओहो हाँ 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 अरे वाह वाह वाह
आहा, मैं जहां, मैं जहां पहुंचाना चाह रहा था आप पहुंच गए। जो भी कहना है कह दीजिए बेहिचक, उंगलियों से नयूं उंगलियां मोड़िए। तुम हो कोमल सुकोमल तुम्हारा हृदय, पत्थरों को नयूं कांच से तोड़िए।
हाँ। ओए होए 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 होए
कल थे हम तुम जो अब हम सफर बन गए।
हाँ।
बहुत आसान है, देखिएगा। ये बड़े कवि कहते हैं कि आसान लिखना बड़ा मुश्किल होता है, मुश्किल लिखना बहुत आसान होता है। एक मुश्किल सी बात आसान से लफ्जों में कहता हूं।
जी स्वागत।
कल थे हम तुम जो अब हम सफर बन गए, आइए आइए घर इधर है मेरा, थाल पूजा का लेकर चले आइए।
ओए होए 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 होए, वाह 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 वाह। आहा।
मंदिरों की बनावट सा घर है मेरा, आरती बन के गूंजो दिशाओं में तुम, और पावन सा कर दो शहर ये मेरा, थाल पूजा का लेकर चले हैं।
ओहो क्या ही कहने हैं सर, जिंदाबाद जिंदाबाद। जरा जोरदार तालियों से नवाजें।
Thank you.